Hello everyone, today we are going to solve question paper of TET UPTET 1। ये एग्ज़ाम हुआ था 18 नवंबर 2018 को और ये प्राथमिक स्तर या लेवल वन के लिए है। तो आज हम इसमें देखेंगे हिंदी के प्रश्नों का हल। ये क्वेश्चन पेपर सीरीज डी है और आप देख रहे हैं प्रश्न संख्या एक इकतीस से लेकर के साठ तक। देखिए इकतीस और बत्तीस में जो प्रश्न है उनका उत्तर आपको देना है इस पैराग्राफ को पढ़ करके। तो पैराग्राफ को हम पढ़ देते हैं, उसके बाद आपको आंसर बता देते हैं। स्पष्टता, आत्मविश्वास, विषय की अच्छी पकड़ और प्रभावशाली भाषा में अपने विचारों और भावनाओं को व्यक्त करना ही संप्रेषण कला है, जो निरंतर अभ्यास से निखारी जा सकती है। एक दिन में कोई अच्छा वक्ता नहीं बन सकता तथा भाषा पर अनायास ही किसी की पकड़ नहीं हो जाती। इसी अभ्यास से स्वामी विवेकानंद ने जिस संप्रेषण कला का विकास किया था, उसने विश्व धर्म सम्मेलन में लाखों अमेरिकी निवासियों को चकित और मोहित कर दिया था। अब प्रश्न संख्या इकतीस की बारी आती है। क्या कहता है? कला संप्रेषण कला नहीं है। चार ऑप्शन आपके सामने है और इसका उत्तर है पहला अलंकरण। ठीक है, जो क्वेश्चन यहाँ पे टिक किए हुए कोई ज़रूरी नहीं कि वो सही हो, जो सही होगा हम आपको बता देंगे, क्योंकि ये तो उस स्टूडेंट ने जिसने भी हमें क्वेश्चन पेपर भेजा है उसने खुद टिक किए हैं, उनमें से काफ़ी सही हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। थर्टी टू नंबर प्रश्न संख्या देखिए, संप्रेषण कला का विकास किससे होता है? चार ऑप्शन दिखाई देते हैं आपको, ये हैं चार ऑप्शंस, तो इसका आंसर होगा अभ्यास। अगला प्रश्न देखिए, निम्न से संयुक्त व्यंजन कौन सा नहीं है? चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पे हैं, इसका आंसर होगा या। बाकी के तीनों के तीन संयुक्त व्यंजन हैं और किन्हीं दो व्यंजनों से मिलकर बनते हैं। जैसे ये जो कक्षा वाला शाह आप देख रहे हो, ये का और षटकोण वाले शाह से मिलकर बनता है, तो इस पर भी कई बार प्रश्न आ जाता है, इसको थोड़ा सा बारीकी से देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मृत्युंजय शब्द में कौन सा समास है? तो ये बहुव्रीहि है। मृत्युंजय किसका नाम है? शिव जी का नाम है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अलंकार में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो ये उपसर्ग बनेगा अलम। ये रहे चार ऑप्शन आपके सामने और राइट आंसर है चौथा। अगला प्रश्न, तो ये छत्तीस नंबर प्रश्न, वह यह पुस्तक किसकी है? में रेखांकित शब्द का पद परिचय दीजिए। तो चार ऑप्शन आपके सामने है और इसका पहला उत्तर होगा पहला, सार्वनामिक विश्लेषण पुस्तक विशेष्य एक वचन एवं स्त्रीलिंग। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या सैंतीस, विश्लेषण शब्द का विलोम शब्द होगा संश्लेषण।
दूसरा आपका सही आंसर है। अब देखिए अगला प्रश्न, किसका, जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से होता है उसे क्या कहते हैं? चार ऑप्शन ये रहे आपके सामने और उसका राइट आंसर है दूसरा दंत्य। अगला प्रश्न से उष्मा, उष्म व्यंजन कौन से हैं? तो उष्म व्यंजन होते हैं तीनों शाह, जो सबसे पहले ऑप्शन में दिए हुए हैं, यही आपका राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न, अत्यधिक का विलोम शब्द क्या है? तो अत्यधिक शब्द का विलोम शब्द होता है अत्यल्प, बहुत कम। अब चलते हैं प्रश्न संख्या इकतालीस पे। तो ये दिया हुआ है रित का विलोम शब्द क्या है? तो ये होगा अनर्थ, आंसर होगा पहला वाला आपका। नेक्स्ट प्रश्न, संकल्प शब्द में उपसर्ग बताइए। तो संकल्प शब्द में उपसर्ग होता है सम, पहला आंसर आपका बिल्कुल सही है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। मुझसे खड़ा भी हुआ नहीं जाता, इस वाक्य का वाच्य होगा। तो इसका उत्तर होगा भाववाच्य पहला। अगला प्रश्न चौवालीस नंबर, तद्भव और उससे उसके तत्सम का कौन सा मेल गलत है? तो देखिए इसमें लग तो रहा है आयुषु वाला, लेकिन ये भी थोड़ा कंफ्यूजिंग है, तो इसका थोड़ा डाउटफुल है, देख लेना आप इसको क्या आयोग क्या उत्तर देता है इसका। प्रश्न संख्या फोर्टी फाइव, लेखक और उसकी रचना का कौन सा जोड़ा गलत है? तो ये तीसरा जोड़ा गलत है। स्कंदगुप्त किसकी रचना है? ये है आपका जयशंकर प्रसाद की रचना, तो तीसरा आपका सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या इक्यावन, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो ये पहला शब्द अशुद्ध है, इसमें रा के ऊपर भी छोटी की मात्रा होनी चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? तो ये चार मुहावरे दिए हुए हैं और उनका अर्थ दिया हुआ है उनके सामने। तो आप यहाँ पे देखेंगे दूसरा जो मुहावरा है शब्द बाग दिखाना, और इसके लिए मीनिंग क्या दिया है, हरा भरा करना, तो ये सही मैच नहीं करता, यही हमारा आंसर बनेगा। नेक्स्ट प्रश्न 53 नंबर, मेरी भाव बाधा हरो राधा नागरी सोय, जातन की झाई भरे श्याम हरिद्युति होय, उपयुक्त दोहे में कौन सा अलंकार है? तो इसमें श्लेष अलंकार है और आंसर आपका तीसरा होगा। 54 नंबर सवाल देखिए, गौशाला में कौन सा समास है? तो ये तत्पुरुष समास है, पहला आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न क्या कहता है अगला प्रश्न, देशभक्ति में कौन सा समास है? ये भी तत्पुरुष समास है, आंसर आपका तीसरा ही होगा। अगला प्रश्न, प्राग ऐतिहासिक में किस उपसर्ग का प्रयोग है? तो ये उपसर्ग यहाँ पर प्रयोग हुआ है प्राक, पहला आपका सही आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, तुलसीदास किसकी कविता है? तो तुलसीदास सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता है, ये चौथा आपका आंसर सही बनेगा।
प्रश्न संख्या अट्ठावन, बहिष्कार का संधि विच्छेद क्या है? तो ये है बहि प्लस कार, तीसरा आपका सही आंसर। प्रश्न संख्या उनसठ, वैदेही वनवास किसकी रचना है? तो ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की, पहला आपका सही आंसर है। प्रश्न संख्या सिक्सटी और इस वीडियो का अंतिम प्रश्न, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। तो देखिए लिखावट, हम कहते हैं लिखावट सुंदर है, अच्छी है, तो इसका मतलब ये स्त्रीलिंग वर्ड है। ऐसी मझधार भी और पखावज भी, तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा पहला पहिया। तो ये थे हमारे तीस प्रश्न जो हिंदी से संबंधित थे। अब मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Thank you very much.